आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी में हम खुद के लिए समय निकालना जैसे भूल गए हैं। दिन भर के काम की थकान और व्यस्त होने की वजह से मानसिक तनाव, वजन का बढ़ना जैसे आम समस्याएं बनती जा रही हैं। पर ऐसे में सवाल ये उठता है कि हम इन सब के बीच पनपती हुई बीमारियों को हराएं कैसे? अगर आप इस सवाल का जवाब एक शब्द में जानना चाहते हैं तो वो शब्द है योग। जी हाँ, योग। योग एक ऐसा तरीका है जो आज के समय में होने वाली कई बीमारियों को मात देने और मानसिक रूप से खुश रहने में हमारी काफी मदद करता है। बात चाहे बच्चों की हो या बुजुर्ग की, महिला की हो या पुरुष की, योग सबके लिए है। योगा को अक्सर आसन और मुद्रा तक ही सीमित समझा जाता है और इसके लाभ को केवल शारीरिक स्तर पर ही माना जाता है। हालांकि हम शरीर, मन और सांस को एक साथ योग के द्वारा मिले अनेक लाभों को महसूस करने में सफल नहीं रह सकते हैं। जब आप सामंजस्य में हो तो जीवन की यात्रा शांत, खुशहाल और अधिक संतोषजनक होती है। इसलिए यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आपको एक मजबूत और लचीला शरीर विकसित करने की जरूरत है और शांति से रहना चाहते हैं तो योग आपको यह सब हासिल करने में मदद कर सकता है। एक स्वस्थ इंसान आमतौर पर वही माना जाता है जो रोगों से मुक्त हो, पर क्या ये स्वस्थ होने की सही परिभाषा है? वास्तव में कहा जाए तो स्वस्थ होने का मतलब है जीवन के हर क्षेत्र में गतिशील होना, यानी हर परिस्थिति के लिए तैयार होना, न सिर्फ शारीरिक तौर पर बल्कि मानसिक स्तर पर भी। रोजाना कुछ मिनट का योग शरीर और दिमाग दोनों के तनाव से छुटकारा पाने का एक शानदार तरीका हो सकता है। तनाव मुक्त करने के लिए योग मुद्राएं, प्राणायाम और ध्यान प्रभावी तकनीक है। हम सभी प्रकृति सुंदरता से भरपूर शांत स्थानों की यात्रा करना पसंद करते हैं।
हमें इस बात का एहसास बहुत कम है कि शांति हमारे भीतर ही पाई जाती है और हम दिन के किसी भी समय इसका अनुभव करने के लिए एक छोटी छुट्टी ले सकते हैं। योग भी अशांत मन को शांत करने के सर्वोत्तम तरीकों में से एक है। शरीर में अनियमितता मन को प्रभावित करती है और इसी प्रकार मन में बेचैनी या बेचैन शरीर में रोग के रूप में प्रकट हो सकती है। योग मुद्राएं अंगों की मालिश करने में मदद करते हैं और मांसपेशियों को मजबूत रखते हैं, जबकि सांस लेने की तकनीक और ध्यान तनाव मुक्त करते हैं और इम्यूनिटी में सुधार करते हैं। मन लगातार एक गतिविधि में लगा रहता है, अतीत से भविष्य की ओर झूलता रहता है, लेकिन कभी भी वर्तमान में नहीं रहता। केवल मन की प्रवृत्ति के प्रति जागरूक रहकर हम अपने आप को तनावग्रस्त होने या काम करने से बचा सकते हैं। योग और प्राणायाम उस जागरूकता और पैदा करने में मदद करता है और मन को वर्तमान समय में वापस लाता है, जहां वह खुश और केंद्रित रह सकता है।